गाइस कैसे हो आप सभी लोग, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि हमारे यहाँ पे PUK लॉक पड़ चुका है और आप लोगों का कुछ लोगों के क्या होता होगा कि यहाँ पे PUK ब्लॉक हो जाता होगा। तो यहाँ पे मैं PUK ब्लॉक भी यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ, गलत डालने वाला हूँ और उसको यहाँ पे 100% मैं आपको 101% यहाँ पे गारंटी देता हूँ कि आप इसको अनलॉक कर पाओगे। बस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। अभी तक यूट्यूब पर किसी ने भी ये ऐसी वीडियो नहीं बनाई है जाकि आपको ये अनलॉक करके दिखाया जाए। जैसे कि हम यहाँ पे यहाँ पे पहले इसको ब्लॉक कर देते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे एक गलत डाल देते हैं और इसको ओके कर देते हैं, कुछ भी यहाँ पे डालकर हम इसको पहले इसको हम गलत कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 2 बार बता रहा था और यहाँ पे आप 10 से 12 बार यहाँ पे जैसे डालोगे तो यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैंने 8 से 9 बार यहाँ पे गलत टाइप किया तो यहाँ पे देख सकते हो PUK ब्लॉक लिख के आ गया है। अब मैं इसको स्विच ऑफ करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोग यहाँ पे कुछ फेक वगैरह ना समझो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको स्विच ऑफ करके फिर ऑन करके दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या शो हो रहा है। तो यहाँ पे इसको फटाफट ऑफ इसको मैं ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपको भी बहुत प्रॉब्लम आती होगी, तो उसी पर मैं ये आज की वीडियो लेके आ रहा हूँ। दोस्तों आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिस तरीके से आप अपने सिम का PUK blocked जो लिख के आता है, जो एंटर करने का कोई भी ऑप्शन नहीं आता है, उसको आप एंटर करके और यहाँ पे खोल पाओगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे में PUK blocked लिख के आ गया। अब इसका सोल्यूशन क्या है, आपको कहीं भी नहीं जाना है, बस आपको कुछ एक काम करना होगा जो मैं आपको आगे बताऊँगा। तो दोस्तों आपको जैसे कि क्या होता है, अब आपको ये जो मेरा ये था, मेरा BI का नंबर था, ठीक है, वोडा आइडिया वो सेम हो गया है, BI का नंबर था। अब मुझको इसको PUK नहीं पता है और PUK अगर पता भी है तो दोस्तों इसमें एंटर करने का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो मैं एंटर कहाँ पे करूँगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको PUK पता, पहले मैं आपको बता देता हूँ जिनको नहीं पता है तो उनको क्या करना है, उनको जैसे कि अपने किसी भी फैमिली फ्रेंड किसी का भी आपको एक फ़ोन लेना है। जैसे कि मेरे पास ये फ़ोन है, किसी भी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर का यहाँ पे BI का या आइडिया वोडा किसी का भी सिम कार्ड है तो आपको वो ले लीजिएगा फ़ोन। उसके बाद में इसका आपको इसमें जो आपका PUK लॉक पड़ गया है तो पहले हम आपको यहाँ पे ब्लॉक लिख के आ रहा है तो इसको छोड़िएगा, पहले हम इस सिम का PUK code जान जान लेते हैं। तो इसको जानने के लिए आपको किसी का भी अपने फ्रेंड फैमिली मेम्बर का किसी का फ़ोन लेना है। फ़ोन लेने के बाद उनको ये डायलर में जाना है। आप डायलर में जाने के बाद में यहाँ पे आपको टाइप करना है, ठीक है। उनके में भी यहाँ पे जैसे कि BI का या आइडिया वोडा का सिम कार्ड पड़ा होना चाहिए। आप इस तरीके से भी पता कर सकते हो PUK code, नहीं तो आप आइडिया के कस्टमर केयर पे लगा सकते हो। आपका जैसे कोई सा भी सिम कार्ड है, आपका BSNL का है तो आप BSNL पे कस्टमर केयर पे कॉल लगा सकते हो, एयरटेल का है किसी पर भी आप लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे कुछ में यहाँ पे USD code भी आते हैं जिनको क्यू PUK code पता कर सकते हो आप। तो हम यहाँ पे आपको पहले बता देते हैं। तो यहाँ आपको आपको स्टार और यहाँ पे आपको दबाना है 199, ये नया कोड है और यहाँ पे हैश दबा देना है, जो कि आइडिया और वोडा का यहाँ पे PUK code जानने के लिए ये है। तो इसको आपको ओके करना है अपने आइडिया के नंबर से। ओके करने के बाद में दोस्तों फिर आपको यहाँ पे थोड़ा वेट करना है।
वेट करने के बाद में फिर आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद में आपको यहाँ पे इंटर करना है, यहाँ पे आपको सेंड में क्या करना है, आपको यहाँ पे करना है, यहाँ पे लिख के आ रहा है मैनेज अकाउंट, इसमें आपको थ्री टाइप कर देना है। थ्री टाइप करने के बाद में फिर आपको यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे सेंड पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे काफ़ी देर हो गया जो मैंने यहाँ पे टाइम लगा दिया, तो हम इसको फटाफट करके फिर आपको दिखा देते हैं। तो आने के बाद में फिर आपको फटाफट यहाँ पे काम करना है, तीन दबाकर इसको सेंड कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे लिख के आ रहा है सिक्स नंबर पे जो आ रहा है PUK नंबर, तो यहाँ पे आपको सिक्स दबा देना है और यहाँ पे फिर आपको सेंड कर देना है। फिर आपको यहाँ पे ये इस सिम का आपको PUK ब्लॉक हो गया है, इस सिम का आपको यहाँ पे नंबर टाइप करना है, फटाफट टाइप करना है। जैसे कि हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं। करने के बाद में फिर आपको सिंपली यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे लिख के आ रहा है, यहाँ पे आपको वाई वाई, यहाँ पे यानी सन डालना है आपको। तो यहाँ पे दोस्तों सन में डाल देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आपके डेट ऑफ बर्थ, जब आपने आधार कार्ड से ये सिम कार्ड लिया था, जब आपने जो भी डॉक्यूमेंट दिया था उसकी यहाँ पे आपको सन डालना है, जो ईयर होती है लास्ट वाली वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। जैसे आप नंबर टाइप इंटर करोगे उसके बाद सेंड करोगे, फिर आपके पास यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो आपकी होती है वो बुझे जाएगी, वो यहाँ पे आपको ईयर यहाँ पे डाल देना है जो आपकी सन है। वो यहाँ पे जैसे कि आपकी हो सकती है उन्नीस सौ निन्यानवे हो सकती है, उन्नीस सौ अट्ठानवे हो सकती है, वो यहाँ पे डालना है। जैसे कि हम यहाँ पे डाल देते हैं, हमारी उन्नीस सौ निन्यानवे है दोस्तों, तो हम यहाँ पे उन्नीस सौ निन्यानवे टाइप कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने अपनी ईयर डाल दी है, उसके बाद आपको सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद में दोस्तों फिर आपके सामने PUK code आ चुका है। जैसे कि यहाँ पे आठ अंकों का होता है PUK code, देख सकते हो एट डिजिट का होता है यहाँ पे PUK नंबर। तो यहाँ पे हमारे में यहाँ पे सात डिजिट का आया हुआ है, तो आपको कुछ नहीं करना है। जैसे कि हमको यहाँ पे पहले ज़ीरो लगा देना है, हमको अपना PUK code यहाँ पे पहले से ही पता हुआ है। तो दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे ज़ीरो लगा देना है, उसके बाद एंटर कर देना है। अब यहाँ पे जैसे कि हमारा PUK code निकल चुका है, उसके बाद हम इसको चलो इसकी स्क्रीनशॉट भी ले लेते हैं।
आपने इस PUK code इसमें ब्लॉक लिख के आ गया है, इसका आपने इस सिम कार्ड का आपने PUK code जान लिया है, ठीक है, निकाल लिया है। उसके बाद आपको इसको लिख कर रख लेना है। फिर आपको क्या करना है, जैसे कि हमारे आपको कोई भी फैमिली मेम्बर या रिश्तेदार किसी का भी यहाँ पे रेडमी का एक फ़ोन लेना है, जो कि रेडमी के फ़ोन में ये ज़्यादातर वर्क कर रहा है। आप अदर भी डिवाइस में देख सकते हो, ठीक है, अदर डिवाइस आप ले सकते हो। आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो ब्लॉक हो गया सिम कार्ड, इस सिम कार्ड को निकाल कर आपको कोई भी रेडमी के फ़ोन में आपको ये डालना है, ठीक है। जैसे कि आप अदर डिवाइस में चेक कर सकते हो, मेरे पास रेडमी के फ़ोन में मैंने अभी तक देखा है ये वर्क कर रही है ट्रिक, तो मैं आपको आगे खोल कर भी दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करती है, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको कोई सा भी अपने फ्रेंड फैमिली मेम्बर में एक रेडमी का फ़ोन ले लेना। जैसे कि मेरे पास है रेडमी फाइव ए, ठीक है, रेडमी फाइव ए है, और इसमें आपको
जो कि PUK block लिख के आया था वो मैं आपको यहाँ पे लाइव खोलकर दिखाने वाला हूँ।
कि दोस्तों
दोस्तों यहाँ पे हम सिम कार्ड अब ये डाल लेते हैं जो हमने इस फ़ोन से जो PUK block यहाँ पे लिख के आ गया है। तो इसको हमको सिम कार्ड को लेना है और इस फ़ोन में डाल देना है। जो भी आपके पास एम आई का, रेडमी का फ़ोन हो उसमें आप डाल लीजिएगा। जैसे कि हम इसमें फ़ोन में डाल देते हैं। तो इसको मैंने ये भी आइडिया का ही सिम कार्ड है तो मैं इसको निकाल देता हूँ। निकालने के बाद दोस्तों आपको ये जो ब्लॉक हो गया है आपका वो आपको इसमें डाल देना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे इसको डाल देते हैं फटाफट। तो दोस्तों इसको हमने डाल चुका हूँ और यहाँ पे आपको क्या करना है, इसको अब आपको ऑन करना है। तो ऑन करने के बाद में आपको दोस्तों क्या करना है, इसको खोलना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे आपके सामने लिख के आ गया यहाँ पे इनपुट PUK. दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे आपको PUK को इंटर करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो, जैसे कि मैं इसको खोल रहा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे PUK इंटर करने का यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है दोस्तों। अब आपको क्या करना है, जो आपने PUK कोड निकाला है वो आपको सिंपली यहाँ पे इंटर कर देना है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा कि किस तरीके से मैं इस PUK को अनलॉक, जो ब्लॉक लिख के आता अब इसमें ब्लॉक नहीं लिख के आ रहे हैं, आप देख भी सकते हो।
सकते
तो मुझको लगता है अभी तक ये ट्रिक किसी ने भी नहीं बताई होगी दोस्तों। आपको अगर पहली बार आप देख रहे हो तो आप वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देगा दोस्तों, ठीक है। तो हम इसको यहाँ पे अभी अनलॉक करके भी दिखा देते हैं कि यहाँ पे किस तरीके से इसको अनलॉक करना है।
PUK
PUK कोड जैसे कि जान लिया है और यहाँ आपने कस्टमर केयर से पता कर लिया है PUK कोड, तो आपको यहाँ पे एंटर करना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे PUK कोड अपना जो मैंने अभी निकाला था वो मैं यहाँ पे अभी देखकर इसमें एंटर करने वाला हूँ। तो जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पे PUK कोड अभी देख लेते हैं। यहाँ पे हमने अपना PUK जो कि नोट करके रख लिया है, जो कि आप देख सकते हो PUK नंबर हमारा 8 अंकों, अंकों का हो गया है। उसके बाद दोस्तों आपने जो रेडमी के फ़ोन में डाला हो यहाँ पे PUK एंटर करने का ऑप्शन आ चुका है। तो आपको यहाँ पे सिंपली PUK को एंटर करना है, जो आप ये PUK कोड इंटर करना है जो आपके सिम का PUK कोड है, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है तो इस तरीके से हम निकाल सकते हो, नहीं तो आप कस्टमर केयर पे कॉल लगाकर पता कर सकते हो। तो चलिए हम इसको एंटर कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पे 0 और यहाँ पे 5 और 4 3 9 3 1 3। उसके बाद आपको यहाँ पे PUK इंटर करने के बाद आपको ओके दबाना है। ओके करने के यहाँ पे आपको अपना पिन बनाना है, जो आपको 4 अंकों का यहाँ पे पिन बनाना है, जो कि 1 2 3 4 ओके कर देना है। फिर आपको अगेन वही आपको करना है 1 2 3 4, फिर आपको ओके कर देना है। ओके जैसे ही आप करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे हमारा PUK अनलॉक हो जाएगा। जो ब्लॉक लिख के आया था वो यहाँ पे बिल्कुल खुल चुका है। यहाँ पे आप सिम देख सकते हो, जो कि नेटवर्क भी दूसरे नंबर पर पड़ा हुआ था वो यहाँ पे नेटवर्क भी आ चुका है दोस्तों। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितना सिंपल तरीका है दोस्तों, आप भी खोल सकते हो घर बैठे दोस्तों। यहाँ पे कोई भी बिल्कुल लाइव करके दिखाया, आप सभी लोगों को यहाँ पे कोई फेक ना लगे, क्योंकि जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं वो हमको समझते होंगे, हमारी वीडियो को समझते होंगे, जैसे कि हम कोई भी वीडियो यहाँ पे फेक नहीं लाते हैं।
तो आप अब आपको यहाँ पे इसको कतई पिन जो भी पड़ा हुआ है वो आपको यहाँ पे इसको ऑफ़ करना है। उसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्राइवेसी दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको जैसे दूसरा सिम कार्ड था तो यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद इसको ऑफ़ कर देना है, ये सिम कार्ड यहाँ पे ऑफ़ कर देना है। यहाँ पे वही वन वन टू थ्री फोर आपको डाल देना है। जैसे कि हम यहाँ पे डाल देते हैं वन टू थ्री फोर और यहाँ पे ओके कर देना, तो ये डिसेबल हो जाएगा। अब यहाँ पे कोई भी कोड नहीं मांगने वाला है दोस्तों, ठीक है। अब आपको सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो खुल चुका है दोस्तों। बस दोस्तों हमको ये कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये पहले से पता था कि नहीं पता था। दोस्तों कमेंट ज़रूर करना, अच्छा लगा हो वीडियो तो। दोस्तों आशा करता हूँ आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया दोस्तों ज़रूर लाइक करिएगा। अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय बाय। और दोस्तों आप सभी लोगों को ये वीडियो शेयर करते रहिएगा।